अंतर राश्ट्री सर्फ पर क्लीन एर केटलास्ट प्रोग्राम के लिए पांच वर्शों खिली भारत में केवल इंदॉर्ज शेहर का चायान किया गया है इसके देहर इंदॉर्ज शेहर की आबो हवा को स्वच्छ बनाने के लिए विभिन ने प्रयास किये जाएंगी संस्था USAID वा अन्य मुख्य पार्टनर अंतर राश्ट्री संस्थाएं जिसे EDF वा WRI के सहयोग से भारत में केवल इंदॉर्ज शेहर के क्लीन एर के अटलास्ट कारिक्रम के शुरुआत की गई कारिक्रम में इंदॉर्ण नगरपालिक निगम वा मध्यर्वदेश प्रदूशन नियंतरन बूर्ड के सहयोग से शहर में स्वच्छ वशुद्ध हवा हैतू परियोजना का संचालन पांच वर्स तक किया जाएगा इसे तू मंगलवार को निगमायुक्त प्रदिभापाल की अध्यक्षिता में कारिक्रम के संचालन वरूप रेखा पर क्लीन एर के अटलास्ट टीम के साथ चर्चा की गए परियोजना के अगले चर्ड़ों में स्वास्त जलवायू परिवर्तन वर जेंडर जिसे मुद्धों पर भी कारी किया जाएगा पूरे विश्वियापी जो इस समय का सिनेरियो है उसमें क्लीन एर को यह माना जाता है कि हमारे यहां लिविंग स्टेंडर लोगों का क्या है और जिस शहर का जो एर कॉलिटी इंडेक्स है उसमें जितना अच्छा परफॉर्मिंस रहता है वो उस शहर के लोगों के लिए शहर उतना अच्छा रहने लाइक होता है क्योंकि हम लोग देखते हैं कि आजकल की जो अधिकतर बीमारियां है वो बायू प्रदूर्शन के वज़े से होने वाली बीमारियों की संख्या और मात्रा बहुत जादा है तो इसी संबंद में युएस एड ने डवराई के साथ म मिलकर यह एक क्रीन एर केटिलिस्स प्रोग्राम लॉंच किया है जिसमें उन्होंने पूरे विश्वभर में दो शहरों का चैन किया है एक इंडोनेशिया से जकारता का और इंडिया से अंदौर का वो देश ही इसके पीछे यह है कि हम लोग जो युएसेड की टीम है और ड पॉर्शनमेंट स्टडी कहते हैं जिसमें बेसिकली उन्हों सोर्स की स्टडी होती है उनका इडिटिफिकेशन होता है जिनकी वज़े से शहर में पलिशन होता है इसमें ना सिर्फ शहर का बल्कि शहर के आसपास का जो एरिया है उसके कारण भी यदि हमारा बायू जाए इसके रणनीती और इसकी जो पूरी तयारी करनी है वो इसका एक एक एक्शन प्लान बनेगा इन थर्ड इसके मिटिगेशन के लिए जो कर्रेक्टिब मेजर स्नगा निगम को लेने हैं वो हम लोग लेंगे कारिक्रम में चुने जाने से अंतराश्टि संस्ताय इंदौर में हवा की शुद्धा बढ़ाने के लिए ना केवल अध्यान करेंगी बल्कि करोड़ों रुपए कानुदान भी देंगी गरतलब है कि इंदौर शहर ने स्वच्चिता सरवेक्षन में एक के बाद एक चार बार नमबर वन का ताज हासिल किया है स्वच्चिता में इंदौर ने ना सिर्फ भारत बल्कि दुनिया भर में अपनी अलग पहचान मनाई है और से जितेंद्रे चोहान की रिपोर्ट